हाई फ्रेंड्स मेरा नाम है अगाव कुजरी और आप देखरें हिमलें सीने विजन आज हम बात करेंगे आइफोन 12 के बारे में जो अभी हाली में रिलीज हुआ है इसी महीने में आइफोन 12 पिछले आइफोन 11 से 11% पतला है 15% छोटा है और 16% हलका है साथ में इसमें A14 बियोनिक प्रोसेसर दिया है और OLED डिस्प्ले है इसमें की सेरामिक सिल्ड प्रोडक्शन दिया हुआ है चलिए इसका डिटेल्स में बात करते हैं इसका स्पेसिपिकेशन और इसमें फ्रेम बॉड़ी दिया है और भी मैट फिनिस के साथ सामने का ग्लास जो डिस्प्ले दिया है सामने का डिस्प्ले जो दिया है और पीछे तरब इसका सेरामिक सिल्ड दिया है और पीछे तरब इसका सेरामिक सिल्ड दिया है और भी ग्लोसी फिनिस के साथ आई-पी 21.5 mm x 7.4 mm और वो भी 164 gram है इसका weight Display जो दिया है 6.1 Retina XDR OLED screen दिया है जो कि 1170 x 2532 pixel resolution दिया गया है जो कि 460 PPI 600 nits का है और 120 Hz का touch sensing है इसका capacity HDR 10 दिया है Dolby Vision support कर रहा है यह डिस्प्ले और वह भी white color gamut के साथ चीपset जो दिया है इसका processor वह एपल का जो latest chipset है एपल E14 Bionic chip वह भी 5 nm का 5 nm का वह जाकूर है जो कि 2 core आपका highstrom है और 4 core आपका iStrom है वह भी 3.1 GHz turbo boost के साथ 16 core apple NPU भी दिया है जो कि 4th generation है memory इसका 4 GB RAM है और 64 128 या 256 GB का इसका internal storage option है रियर camera जो दिया है वह है dual 12 megapixel camera जो कि 26 mm wide angle है और f 1.6 इसका aperture दिया है जो कि 13 mm ultra wide angle वाला और f 2.4 aperture कर दिया है और इसमें video recording जो है वह 4K 60 fps है और full HD 240 fps है वह भी OIS और EIS दोनों के साथ इसमें इसमें dolby vision में दिया है जो कि 30 fps maximum camera फ्याइस का है front camera जो है 23 mm वहीं 12 megapixel f 2.2 का है और यह 4K 60 fps और full HD 120 fps में record कर सकता है वह भी EIS के साथ है connectivity इसका और देखेंगे तो इसमें dual sim दिया है option है और 5G support करता है 4G support करता है Wi-Fi Bluetooth 5.0 support करता है और GPS बैटरी जो दिया है वह 2815 mAh बैटरी दिया है जो कि fast charging 20W वाला है और इसमें 15 qi wireless charger भी दिया है जो कि max app के साथ आप यूज कर सकते है यह face ID डिटर्ट कर सकता है वह भी dedicated true depth camera के साथ तो इसमें यह 14 bionic processor दिया है जो कि dollar vision shooting support करता है इसमें super retina HDR display दिया है वह भी OLED वाला और इसमें ceramic shield दिया है वह बहुत tough है जो पिछला iPhone 11 से यह चार गुना ज्यादा इसका drop performance है तो आज के लिए बस इतना वीडियो देखने के लिए धन्यवाद वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेर जरूर किजिए और जो भी के लिए बस इतना मिलते हैं अगला वीडियो में थेंक्यू